दोस्तों, एक बार फिर से मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। ये जो टेरेस देख रहे हैं, इसके छत के ऊपर Waterproofing की जाती है। तो Waterproofing में होता क्या है, आज मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। चलिए शुरू करते हैं। जब भी आप नया नया Construction करते हैं तो नया Construction करने के टाइम एक घर बनाते हैं, घर पर छत बनता है, बाथरूम, बालकनी वगैरह सब कुछ बनाते हैं। Waterproofing की ज़रूरत तब पड़ती है जब सीलन और सीपेज आपके घर में बनने लगता है। पहले क्या होता था कि लोग आम तरीके से घर बना देते थे, मिस्त्री कारीगर जो होते थे घर बना देते थे। मटेरियल की क्वालिटी बहुत अच्छी आती थी, जिसकी वजह से सीलन सीपेज नहीं आता था। लेकिन अब क्या हो गया है, अब टेक्नोलॉजी भी बढ़ गई है, मटेरियल की भी कहीं ना कहीं कटौती हो रही है। महंगाई इतना बढ़ गया है कि उच्च क्वालिटी का मटेरियल जो स्टैंडर्ड पर होना चाहिए वो कहीं ना कहीं कमी रह जाती है किसी न किसी वजह से, और गुणवत्ता में कमी आ जाती है, जिसकी वजह से सीलन और सीपेज आ जाता है। वाइब्रेशन इतना बढ़ गया है, क्लाइमेट जो है, वातावरण इतना बदल चुका है कि कहीं ना कहीं वाइब्रेशन पूरे बिल्डिंग को एक तरफ से वाइब्रेट कर देता है, जिससे क्रैक वगैरह बहुत जल्दी आ जाता है। कई लोग क्या करते हैं कि छत पर टंकी वगैरह रख देते हैं, मशीनरी चीज़ रखी जाती है। जैसे ये जो है एक कंपनी के ऊपर जो है लिंटर किया गया, उसके ऊपर वह कूलिंग टावर लगाया जाएगा, एसी के भी कुछ पार्ट लगाए गए हैं, जहाँ से पानी जो है बराबर निकलता रहेगा। तो यहाँ से सीलन और सीपेज पूरे लिंटर में जा सकता है। तो उसको रोकने के लिए Waterproofing किया जा रहा है। जब भी आप अपना घर बनाएं तो घर बनाते समय Waterproofing करा दें। Waterproofing से ये बेनिफिट होगा कराने से कि जो कभी-कभी क्या होता है कि जब सीलन सीपेज छत पे बारिश वगैरह से आने लगता है तो पेंट, फॉल सीलिंग, पीओपी वगैरह आपका झड़ने लगता है, ख़राब होने लगता है। अक्सर आप देखते होंगे आपके घर के अगल-बगल या कहीं भी किसी के दूसरे घर के जाते होंगे या अपने घर में देखते होंगे कि जहाँ किचन वगैरह बाथरूम बना होता है, जो साइड का वाल होता है उस पर कई बार आप पेंट पीओपी लगाते हैं, फिर भी वो झड़ने लगता है और बहुत ही ख़राब और भद्दा लगता है। तरह तरह का ट्रीटमेंट आप करा लेते लेकिन वो सही नहीं होता है। उसी का मात्र सही करने का एक ही तरीका है, Waterproofing कर देना। तो जब भी आप नया नया Construction कराएं उस पर Waterproofing आपको ज़रूर करा लें। Waterproofing भी कई तरीके की होती है। india के अंदर जो है तीन से चार टाइप की Waterproofing होती है। जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला Waterproofing होता है लिक्विड मेम्ब्रेन होता है, जिसमें polymer, glass fibre, liquid rubber का इस्तेमाल किया जाता है। टोटल सेवन कोटिंग होता है। कई तरह के कारीगर जो है कई तरह के ट्रीटमेंट करते हैं। सेवन कोटिंग में ही कोई दो कोट करता है, कोई तीन कोट करता है, कोई फोर कोट करता है। ऐसे माने के देखा जाए तो टोटल सेवन कोटिंग होती है। लिक्विड मेम्ब्रेन के ऊपर आप Construction भी कर सकते हैं और सबसे ज़्यादा इसका सेल्फ लाइफ होता है। इसके अलावा भी होता है, कई जगह ताल तारकोल लगा देते हैं, कई जगह सीट लगा देते हैं। लेकिन जो लिक्विड रबर की Waterproofing होती है बहुत ही बेहतरीन होती है और टिकाऊ होता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दे। जो कंपनी की सर्विस है पूरी delhi और india में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, कॉल कर सकते।